Hello everyone, welcome to career information. NIACL का एग्ज़ाम जो 16 तारीख को था आज वो ख़त्म हो चुका है। तीन शिफ्ट में ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया है। जो administrative officer scale one discipline जो था वो जनरल लिस्ट के लिए इस बार सिर्फ था, क्योंकि जो 2018 में आया था उसमें लगभग चार से पाँच अलग अलग डिसिप्लिन्स थे जो एग्ज़ाम हुआ था। ओके, तो इस बार सबसे पहली बात तो हम डिस्कस करेंगे एग्ज़ाम कैसा था। ओके, उसके बाद में सेक्शनल कट ऑफ और जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है मेन वो क्या हो सकता है। उसके बाद में shift wise level of exam कैसा था, तीनों शिफ्ट में एग्ज़ाम का लेवल कैसा था और क्या सेफ अटेम्प्ट्स हो सकते हैं शिफ्ट वाइज, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा। बहुत से बच्चों से रिव्यूज़ लिए, सारी चीज़ें कलेक्ट किए, फिर आपके लिए ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहली बात तो बात करेंगे हम कट ऑफ। तो कट ऑफ किन चीज़ों पे डिपेंड करता है, आप लोगों ने पिछला कट ऑफ तो 2018 का देखा ही होगा, हम आगे बात करेंगे उसके बारे में। लेवल ऑफ एग्जाम ओवरऑल की बात करेंगे तो इजी टू मॉडरेट था। अब मॉडरेट इसलिए कहूँगा कि कुछ सेक्शंस जो थे वो मॉडरेट लेवल के थे, कुछ सेक्शन जो थे वो इजी लेवल के थे। उसके बाद में कितने बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया था, कितने लोगों ने अपीयर किया था एग्ज़ाम, मुझे नहीं लगता उतना ज़्यादा इन सारे एग्ज़ाम में आ, मतलब डिपेंड करता है, क्योंकि इसके पीछे रीज़न ये है कि सालों से बच्चे बैंकिंग या जो भी I B P S, S B I के लिए ऑलरेडी प्रिपरेशन करते रहते हैं, उसमें बीच-बीच में जो इंश्योरेंस के जो एश्योरेंस इंश्योरेंस के जो एग्ज़ाम आते हैं उसको भी अपीयर करते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम पैटर्न तकरीबन सेम होता है एटलीस्ट प्रीलियम का तो भी। तो इसकी वजह से उतना ज़्यादा एब्सेंटी होगी या नहीं होगी उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है ना मेरे लिए, क्योंकि ज़्यादा कट ऑफ उस पर डिपेंड नहीं करता है। बात करेंगे नंबर ऑफ वैकेंसीज जो इस साल थी वो 300 थी। लास्ट ईयर से अगर आपने कंपेयर किया, क्योंकि ये जनरलिस्ट के लिए था सिर्फ, और लास्ट ईयर भी 300 के करीब था, लेकिन वो सारे स्ट्रीम मिला के था। तो लास्ट ईयर अगर हम जनरलिस्ट की बात करें तो ओनली 245 वैकेंसीज थी, तो उसको बढ़ा के अभी 300 वैकेंसी कर दी है। तो यस, थोड़ा बहुत 55 वैकेंसीज बढ़ चुकी है। तो इसका जो है वो सीधा सीधा एक चीज़ तो फिक्स है कि कट ऑफ उससे कम ही जाएगा। ओके, बाद में हम बात करेंगे एवरेज अटेम्प्ट्स बच्चों के कितने थे, क्योंकि हम जब भी हम देखते हैं कि बच्चे अटेम्प्ट्स हमें जो बताते हैं कुछ सही बताते हैं कुछ गलत, तो ये डिपेंड करता है कि बच्चों ने एवरेजली कितना अटेम्प्ट किया है। जो अच्छे जो प्रिपेरे प्रिपरेशन जो बच्चे करते हैं उनसे एवरेजली अटेम्प्ट कितना हो सकता है, वो सारी चीज़ें भी इफेक्ट करती है और उन सारी चीज़ों से ही कट ऑफ का थोड़ा बहुत हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं। बात करेंगे उनके जो नोटिफिकेशन में दिया गया था NIACL का वो था कि 15 टाइम्स नंबर ऑफ कैंडिडेट जो है वो मेंस के लिए शॉर्टलिस्ट होने वाले हैं। तो सीधा सीधा हिसाब है, अगर 300 है तो 15 अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 4500 कैंडिडेट्स फिर इसमें अभी डिवाइड होंगे जो भी आ, मतलब आ, ये कैटेगरी वाइज शॉर्टलिस्ट होंगे इनटू 15, तो उसके हिसाब से टोटल जो होंगे 4500 के करीब ये लोग सिलेक्ट करने वाले फॉर मेंस। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं क्योंकि अगर हम बात करेंगे 245 जो लास्ट ईयर का मैंने 2018 का जो नोटिफिकेशन था जिसमें 245 वैकेंसी थी, तो 245 इंटू फिफ्टीन करें तो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है शॉर्टलिस्टिंग। तो ये सीधा सीधा है कि इस बार जो कट ऑफ है वो कम जाने वाला है। ओके, बात करेंगे आगे आगे हम कि आ, बाकी सारे शिफ्ट की और सारे एनालिसिस देखने के बाद कि कितना सेफ कट ऑफ हो सकता है। सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया प्रीवियस नोटिफिकेशन की वैकेंसी 245 थी, जैसे कि एससी के लिए 29 वगैरह और यूआर के लिए 137, ओबीसी 59, एसटी 20, तो ये सारी पीडब्ल्यूडीज अच्छी खासी वैकेंसी थी, लेकिन 55 बढ़ चुकी है ऑलरेडी। प्रीवियस कट ऑफ की बात करें, प्रीवियस कट ऑफ सिर्फ हमें ये बताने की कोशिश करेगा कि लास्ट ईयर कितनी वैकेंसी में कितना कट ऑफ गया था, लेवल ऑफ एग्जाम कैसा था। खैर मैं ज़्यादा प्रीवियस कट ऑफ पे डिपेंड नहीं करता हूँ क्योंकि मैं उसको ज़्यादा हम ये भी नहीं कर सकते कि इस हिसाब से हम कट ऑफ बनाएंगे, क्योंकि प्रीवियस कट ऑफ जो है वो हमें उस वैकेंसी और उस कंपटीशन के हिसाब से देता है। और वैसे भी ये एग्ज़ाम अभी ये दो मतलब 2018 में हुआ था, तो काफ़ी टाइम भी बीत चुका है, कंपटीशन चेंज हो चुका है, number of appear students change हो चुके हैं, उसके बाद में लेवल ऑफ एग्ज़ाम भी चेंज हो चुका है, प्रिपरेशन का लेवल भी बढ़ चुका है। क्योंकि हम जब भी हम बैंकिंग का देखते हैं तो हमेशा एक चीज़ याद रखते हैं कि कट ऑफ बढ़ते ही जाता है, क्योंकि बच्चे प्रिपेयर उस उस हिसाब से करते हैं। ओके, जैसे कि बहुत से बच्चों से मतलब बहुत से बच्चों को देखा भी है मैंने कि उनके स्लोली मार्क्स जो है वो गेन होते जाते हैं आगे आगे। तो प्रीवियस कट ऑफ पे हम ज़्यादा डिपेंड नहीं करेंगे, लेकिन जस्ट फॉर your information कि एससी का जो था वो 70 अराउंड था, एसटी का जो 61 था, ओबीसी 75 तक था, यूआर का 80 था, इतना तो नहीं जाएगा, बिल्कुल भी नहीं जाएगा। ओके, अभी हम बात करेंगे कि एग्जाम एनालिसिस की कि कितने गुड अटेम्प्ट्स हो सकते हैं शिफ्ट वाइज। शिफ्ट वन की बात करें, बच्चों से बहुत बच्चों से बात किया तो उसके बाद जो सबसे इजी जो सारे शिफ्ट मिला के जो सेक्शन था वो थोड़ा बहुत इंग्लिश था, क्योंकि इंग्लिश के अटेम्प्ट जो है वो बच्चों के अच्छे हो रहे थे। इंग्लिश जो शिफ्ट वन की बात करें तो मॉडरेट था, मॉडरेट मतलब इजी टू मॉडरेट लेवल का था, ज़्यादा मॉडरेट भी नहीं बोल सकते। एप्टी की बात करें तो मॉडरेट था। मॉडरेट क्यों था? क्योंकि बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव था, बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आई कभी-कभी कुछ कुछ शिफ्ट में।
उसके बाद में रीजनिंग एबिलिटी के जो थे वो ज़्यादा पजल बेस्ड थे, बहुत सारे पजल्स भी थे इस बार और अलग अलग बॉक्स या फिर बहुत अलग अलग पजल्स थे। तो yes easy to moderate level का था रीजनिंग, टाइम टेकिंग था क्योंकि पजल्स बहुत सारे थे तो अटेम्प्ट्स एकदम ज़्यादा नहीं है। ओके, तो 64 से लेके 69 अगर आपका शिफ्ट वन में एक्यूरेसी के साथ है तो थोड़ा ठीक अटेम्प्ट है आपका। ओके, लेकिन कोशिश करो कि आपका जो अटेम्प्ट है अगर 65 के आगे होगा तो बहुत अच्छे आपके चांसेस है। वो बात हम आगे करेंगे कैसे चांसेस है क्या है, क्योंकि तीन शिफ्ट में एग्जाम हुआ है और याद रखना जब भी शिफ्ट में एग्जाम होता है तो नॉर्मलाइजेशन भी आता है। ओके, और शिफ्ट टू की अगर हम बात करें तो सबसे ईजी जो आ, आ, सारे शिफ्ट मिला के जो इंग्लिश सबसे इजी अगर कोई शिफ्ट में था वो शिफ्ट टू में था, जिसमें अच्छा खासा इंग्लिश इजी था। कुछ एरर फाइंड आउट करने थे वो भी इजी था वर्ड्स में, सेंटेंसेस में। उसके बाद में करेक्ट सेंटेंस का भी ठीक था। उसके बाद में उज़्बेकिस्तान का शायद से एक पैसेज आया था गैस के ऊपर, तो वो भी मतलब ऐसा था कि आप पढ़ो और उसको याद करके अगर आप सिर्फ क्वेश्चंस पढ़ते हो तो आपको आंसर समझ में आ जाएंगे। ओके, वो भी अच्छे खासे थे। बाद में फिल इन the blanks था, वो भी ठीक ठाक था। तो यस, ये था इंग्लिश का जो बहुत अच्छा अगर हम बोले तो 23 से 28 तक अगर आपने अटेम्प्ट किया तो बहुत अच्छा अटेम्प्ट है, बच्चों ने 30 के 30 किए। लेकिन एक चीज़ याद रखना कि इंग्लिश में मोस्ट ऑफ the time ऐसा होता है कि बच्चे 30 के 30 करके भी आते हैं, लेकिन एक दो गलत होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं क्योंकि वो इंग्लिश है। एप्टी और रीजनिंग में हमें पता चल जाता है कि आंसर हमने क्या निकाला है। एप्टीट्यूड की बात करेंगे तो यस इजी टू मॉडरेट था, इसमें भी टाइम टेकिंग था। ओके, कुछ डीआई भी टाइम टेकिंग थे, बहुत कैलकुलेटिव था, रीजनिंग भी पजल बेस्ड बहुत ज़्यादा था इस बार पेपर, तो वो भी अच्छा खासा था। कुछ ब्लड रिलेशन के वगैरह आए थे, वो भी थोड़ा टफ था। तो yes easy to moderate level का रीजनिंग था। सेकंड शिफ्ट की बात करें 69 से लेके 75 तक आपका अगर अटेम्प्ट है तो बहुत अच्छा है। उसके बाद में बात करेंगे शिफ्ट थ्री की। इंग्लिश जो था इसका मॉडरेट था, इजी टू मॉडरेट, और 19 से 22 is very good attempt. Apti जो है 15 से 18, इसमें जो थर्ड शिफ्ट से बच्चों से थोड़ा ज़्यादा बात किया तो उससे पता चला कि जो एप्टी था थर्ड शिफ्ट का वो थोड़ा ज़्यादा मतलब मॉडरेट से लेके थोड़ा ऊपर था, हाई लेवल का था थोड़ा, क्योंकि बहुत टाइम ले रहा था और इजीली सॉल्व भी नहीं हो रहा था। तो वो सारी चीज़ें देख के अगर आपके 15 से 18 है तो बहुत अच्छे अटेम्प्ट है। रीजनिंग एबिलिटी की बात करें तो अच्छा था इसमें, इजी टू मॉडरेट था, इजी लेवल का था, लेकिन टाइम टेकिंग था, पजल बेस्ड सारे शिफ्ट में था। तो 23 से लेके 27 गुड अटेम्प्ट, 66 के ऊपर अगर आपके अटेम्प्ट है 72 के बीच में विथ एक्यूरेसी तो बहुत अच्छे आपके अटेम्प्ट है। तो ये थी तीनों शिफ्ट की बात कि कैसे आपके पेपर से आज के ओके ओवरऑल उसके बाद में हम बात करेंगे कि सेक्शन वाइज कट ऑफ बच्चे बहुत पूछ रहे थे क्योंकि कुछ बच्चों को एप्टी में बहुत कम अटेम्प्ट हुआ है, लेकिन बाकी अच्छा स्कोर हुआ है दोनों सेक्शन में, तो ये भी बच्चे पूछ रहे थे। तो लास्ट ईयर की ज़्यादा हम बात नहीं करेंगे, लेकिन इस साल का जो है आपका सेक्शनल कट ऑफ वो हो सकता है ओपन के लिए 12 से 14 इंग्लिश, उसके बाद में एप्टी जो है 9 से 11, रीजनिंग जो है 14 से 16, उसके बाद में S C S T O B C P W D के लिए भी सेक्शनल जो है वो इंग्लिश का 10 से 11, उसके बाद में एप्टी जो है वो तकरीबन 7 से 9 और रीजनिंग जो है वो 11 से 13 के बीच में। ओवरऑल कट ऑफ की बात करें तो अगर 70 से लेकर 74 तक 69 भी आ रहे हैं, प्लस माइनस टू आप पकड़ के चलो इसके साथ, प्लस टू तो नहीं जाएगा तो माइनस टू ही आप इसको समझो। तो अगर माइनस टू भी पकड़ के चले आपके 68 के 70 के आगे अगर आपके विथ एक्यूरेसी के साथ है तो बहुत अच्छे अटेम्प्ट है। और उसके अगर थोड़े बहुत पास में जैसे मैंने आपको बोला 68 भी तो बहुत अच्छे है क्योंकि नॉर्मलाइजेशन भी इफेक्ट करेगा। उसके बाद में ओबीसी की बात करें तो 68 से लेकर 70 इज़ वेरी गुड मार्क्स, उतना कट ऑफ रहने के चांसेस है। 62 से लेकर 66 तक रह सकता है एससी का, 60 भी अगर आपको आ रहे तो भी आपके चांसेस है। एसटी की बात करें 57 से लेकर 60 और ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात करें तो 67 से लेकर 70 मार्क्स तक कट ऑफ रह सकता है। ये टेंटेटिव है, ओके। इसमें प्लस प्लस तो नहीं कहूँगा मैं, माइनस टू आप इसको मैं काउंट कर सकते हो, ओके। बाकी यस ये थे सारे बच्चों के कमेंट्स, ओके। अच्छा था एग्जाम और ज़्यादा ये मत सोचो कि कम अटेम्प्ट हुए या फिर पेपर ख़राब गया, ओके, क्योंकि यस पेपर जो था कभी-कभी ऐसा भी था शिफ्ट टू में बच्चों से बात किया कि रीजनिंग में जो पहले दो पजल थे वो थोड़े हार्ड आए थे, उसके बाद में जो पेपर था रीजनिंग का वो आसान था, तो बच्चों ने पहले दो ही पहले दो में ही ज़्यादा टाइम स्पेंड किया। तो ये सारी चीज़ें बहुत सी चीज़ें समझ में आई, लेकिन ओवरऑल सारे बच्चों से तो हम बात नहीं कर सकते, लेकिन जितना हमें पता चला है उसके हिसाब से ये कट ऑफ जो है टेंटेटिव हो सकता है, ओके। तो यस बाकी जो भी अपडेट आएगा रिगार्डिंग एनी एग्जाम आपको ये चैनल पे टाइम टू टाइम मिल जाएगा, तो सब्सक्राइब कर लो, ओके। इसका रिजल्ट या जो भी अपडेट आता है और बाकी भी एग्जाम के जो अपडेट्स आएंगे आपको ये चैनल पे रेगुलरली मिल जाएंगे। प्लस आपको जो भी रिक्रूटमेंट्स प्राइवेट गवर्नमेंट सेक्टर के होंगे वो सारे ये चैनल पे टाइम टू टाइम ऑफिशियली मिल जाएंगे। Okay, so thank you all and all the best.